जितेंद्र कुमार और आप देख रहे हैं THE UNIQUE CLASSES। आइए दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे जलवायु के बारे में। चूंकि हम लोग जानते हैं कि हमारे झारखंड में सात प्रकार की जलवायु पाए जाते हैं। कौन-कौन जलवायु पाए जाते हैं हम लोग अभी हम लोग देखेंगे इनकी विशेषता के बारे में, इनके विस्तार क्षेत्र के बारे में। उसके पहले हम लोग देख चुके थे दोस्तों कि हमारे जो झारखंड में पाए जाते हैं मौसम तीन प्रकार के पाए जाते हैं, जो शीत ऋतु, ग्रीष्म ऋतु और बरसात ऋतु के बारे में जानते हैं। तो इसमें से हम आपकी विशेषता बताए हुए थे कि अगर ग्रीष्म ऋतु की बात करें तो सबसे गर्म मंथ जो होता है, गर्मी का जो महीना होता है वह मई का महीना होता है। और ठंड की बात करें तो ठंड का महीना दिसंबर का महीना होता है। बरसात की ऋतु में हम आपको ये बता चुके थे कि अगर मान लीजिए कि सौ परसेंट अगर पानी झारखंड में गिरती है तो अस्सी परसेंट पानी हमारे बरसात में ही, बरसात के मौसम में ही गिर जाती है। बीस परसेंट बच्चा पानी कभी-कभी चूंकि हम लोग देखते हैं कि कभी ठंडे के पानी दिनों में पानी भी गिर जाती है और कभी गर्मी के मौसम में भी पानी गिर जाती है, तो बीस परसेंट ये सब गिरते हैं। चूँकि अस्सी परसेंट हमारा बरसात के मौसम में ही पानी गिर जाती है। वहाँ हम लोग पढ़े थे डिटेल में मौसम के बारे में, कौन सा मंथ का कौन कब आगमन होता है, कौन सा मंथ का कौन कब आगमन होता है। हम लोग अब जलवायु के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों कि जलवायु हमारे जो झारखंड में है वो कितने प्रकार के जलवायु हैं। तो सात प्रकार के जलवायु हैं। कौन कौन जलवायु हैं आपको हम बता दें दोस्तों। उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र, उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में कौन जलवायु पाई जाती है? उत्तर और उत्तर पश्चिमी, उत्तर मत अर्थात कहने का ये भाग में और उत्तर पश्चिमी इससे सटा हुआ पश्चिमी भाग, ये किसका बात कर रहा है? तो यहाँ महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु पाई जाती है, महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु पाई जाती है। आप इसे साथ में नोट करते चलें दोस्तों। दूसरा है आपका मध्यवर्ती जलवायु क्षेत्र, मध्यवर्ती जलवायु क्षेत्र। तो यहाँ जो पाई जाती है आपका उप महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तीसरा आपका आता है दोस्तों पाट क्षेत्र। पाट क्षेत्र में आपका शीत प्रकार की जलवायु पाई जाती है, शीत प्रकार की जलवायु पाई जाती है।
ठीक। अब आता है आपका पूर्वी संथाल परगना क्षेत्र। पूर्वी संथाल परगना क्षेत्र में डेल्टा प्रकार की जलवायु पाई जाती है, डेल्टा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। अब हम लोग देखते हैं पांचवा, तो पूर्वी सिंहभूम में, पूर्वी सिंहभूम में, पूर्वी सिंहभूम जलवायु क्षेत्र में सागर प्रभावित क्षेत्र, सागर प्रभावित जलवायु क्षेत्र है। और आपका जो छठा है वह हजारीबाग और हजारीबाग और रांची पठारी क्षेत्र में सुखद एवं तीव्र प्रकार की जलवायु पाई जाती है, सुखद एवं तीव्र प्रकार की जलवायु पाई जाती है। लास्ट आपका आता है दोस्तों सातवां नंबर, तो देखिएगा दक्षिणी पश्चिमी पश्चिमी क्षेत्र में कौन सी प्रकार की जलवायु पाई जाती है, तो दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र में आर्द्र वर्षा प्रकार की दक्षिणी पश्चिमी वर्षा क्षेत्र में आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु पाई जाती है, आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। चूंकि हम लोग यहाँ सात प्रकार की जलवायु के बारे में देखें दोस्तों, अब हम लोग एक एक करके देखते हैं इनकी जो विस्तार क्षेत्र कौन कौन से हैं, इनका विस्तार कहाँ कहाँ है। तो इनका विस्तार हम लोग देखते हैं पहले उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र के बारे में, उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र के बारे में विस्तार क्षेत्र देखते हैं। विस्तार क्षेत्र उत्तर की बात कर रहा है तो गढ़वा, पलामू, हजारीबाग का मध्य, गिरिडीह का मध्य और पूर्वी संथाल का पश्चिमी भाग। चूंकि अगर आप पहले मैप देखे होंगे तो आपको पता होगा कौन सा जिला कहाँ स्थित है। तो इसका विस्तार क्षेत्र हम लोग कह सकते हैं कि जो उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में जो महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु पाई जाती है, महाद्वीपीय प्रकार की जो जलवायु पाई जाती है वह पाई जाती है आपका गढ़वा में, पलामू में, गिरिडीह का मध्य मध्य भाग में, हजारीबाग का मध्य भाग में और पूर्वी संथाल परगना का पूर्वी संथाल का पश्चिमी भाग में। अब इसकी विशेषता क्या होती है, आपको मैप के माध्यम से क्लियर हो गया होगा दोस्तों कि गढ़वा मेरा यहाँ स्थित है, पलामू यहाँ स्थित है, गिरिडीह का क्षेत्र ये होता है, हजारीबाग का मध्य का क्षेत्र ये होता है और पूर्वी संथाल भाग का क्षेत्र वो होता है। तो हम हजारीबाग के मध्य के बारे में बात कर रहे हैं, तो हजारीबाग के मध्य में ही केवल उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र अर्थात महाद्वीपीय प्रकार की जलवायु पाई जाती है। पूरे हजारीबाग की बात नहीं कर रहे हैं, गिरिडीह की बात उसी तरह से कर रहे हैं कि वो महाद्वीपीय प्रकार की जो जलवायु पाई जाती है उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में, वह गिरिडीह के मध्य में पाई जाती है और इनके सही इन, इन सारे क्षेत्रों में आपके ये जलवायु पाई जाती है। अब विस्तार के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों, चूंकि हम लोग विस्तार तो पढ़ लिए, इसकी विशेषता के बारे में पढ़ते हैं। तो इसकी विशेषता ये है दोस्तों, आप लोग इसे लिख लीजिएगा कि गर्मी के दिन में अधिक गर्मी, गर्मी के दिन में अधिक गर्मी तथा सर्दी के दिन में अधिक सर्दी होती है। उत्तर उत्तर पश्चिमी क्षेत्र आपको क्लियर हो गया दोस्तों। अब हम लोग देखते हैं मध्यवर्ती जलवायु क्षेत्र के बारे में, जहां उपमहाद्वीपीय प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो इसका विस्तार क्षेत्र जो है वह है, दूसरा का हम लोग देखते हैं, इसका जो विस्तार क्षेत्र है उपमहाद्वीपीय प्रकार की जलवायु का विस्तार क्षेत्र, इस पहला है लातेहार का पूर्वी क्षेत्र, लातेहार का पूर्वी क्षेत्र, ठीक। दूसरा आपको मिलेगा दोस्तों लातेहार का पूर्वी क्षेत्र, बोकारो, धनबाद, जामताड़ा और दुमका का दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र।
तो आपको आएगा बोकारो, धनबाद, दुमका का दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र, दुमका का दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र। अब इसकी विशेषता क्या है दोस्तों? अब इसकी विशेषता आप लोग लिख लीजिए दोस्तों कि यहाँ लू अधिक आती है, आंधी अधिक आती है। जो यहाँ पानी गिरने का जो औसत, यहाँ पानी जो गिरती है, बरसात जो होती है वह 127 सेंटीमीटर से एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर के बीच होती है। तो कौन से ऐसे क्षेत्रों में 127 सेंटीमीटर से एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर के बीच होती है? तो वह क्षेत्र है आपका लातेहार का पूर्वी क्षेत्र, बोकारो, धनबाद और जामताड़ा। यहाँ जामताड़ा भी है, जामताड़ा, दुमका का दक्षिणी पश्चिमी क्षेत्र। इसकी विशेषता को आप लोग पढ़ लिए दोस्तों। यहाँ लू अधिक आती है, आंधी अधिक आती है और इसका जो वर्षा होने का रेंज है 170 सेंटीमीटर से एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर के बीच यहाँ वर्षा होती है। चूँकि हम आपको बताए थे कि झारखंड में जो झारखंड में जो वर्षा होने का रेंज है वह 100 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा हो सकती है, लेकिन हम लोग देखे थे नेतरहाट एक ऐसा क्षेत्र है जहाँ सबसे अधिक वर्षा होती है, एक सबसे अधिक वर्षा होती है जहां 180 सेंटीमीटर तक भी वर्षा होती है। एक पार्टिकुलर अगर एक पार्टिकुलर क्षेत्र की बात किया जाए तो सबसे ज़्यादा वर्षा नेतरहाट में होती है और अगर जिला की बात की जाए तो हजारीबाग में होती है। चूँकि नेतरहाट हम लोग पढ़ते हैं कि सबसे ज़्यादा वर्षा वहाँ होती है, तो एक पार्टिकुलर वह एक निश्चित वह एक क्षेत्र है, वह कोई जिला तो नहीं है। अगर अगर जिला की बात करें तो हजारीबाग और कोई पार्टिकुलर क्षेत्र की बात करता हो तो वह नेतरहाट। मुझे आशा है दोस्तों आपको ये और ये अर्थात मध्यवर्ती जलवायु क्षेत्र, उत्तर उत्तर पश्चिमी जलवायु क्षेत्र के बारे में चीज़ें क्लियर हो गया होगा। आप इसे स्क्रीनशॉट ले लें, आप इसे लिख लिए होंगे। हम इनके विस्तार क्षेत्र और इनकी विशेषता के बारे में तो डिटेल पढ़ते जा रहे हैं। अब हम लोग देखते हैं तीसरा में जो आता है पाट क्षेत्र। पाट क्षेत्र की बात करता है तो दोस्तों आपका जो लातेहार और लोहरदगा जो ये सब क्षेत्र हैं वो अपाट क्षेत्र का है। तो इसका जो विस्तार है तो लोहरदगा, लातेहार ये सब जो है आपका विस्तार क्षेत्र हो गया। अब इसकी विशेषता क्या होती है, तो इसकी विशेषता हम लोग पढ़ते हैं दोस्तों।
विस्तार क्षेत्र तो लातेहार, लोहरदगा। जो ये पहाड़ क्षेत्र होता है ना, वो औरों क्षेत्रों से थोड़ा ऊंचा होता है, थोड़ा ऊंचा होता है। इसके विशेषता क्या होती है? इसकी विशेषता जो होती है वह होती है कि यहाँ घनघोर बादल होते हैं, घनघोर बादल होते हैं, ठीक है। और यहाँ तीव्र वर्षा होती है, तीव्र वर्षा होती है, तीव्र वर्षा होती है। शीत ग्रीष्म होती है और शीत शीत जो होती है ग्रीष्म होती है और शीत सर्दी का मौसम भी होता है। अब हम लोग देखते हैं दोस्तों चौथा नंबर, तीसरा हम लोग देख लिए शीत प्रकार की जलवायु पाई जाती है। पांच क्षेत्रों में जो पाई जाती है वो शीत प्रकार की जलवायु पाई जाती है। इसकी विशेषता क्या है और ये कहाँ कहाँ पाया जाता है। अब हम लोग देखते हैं नंबर फोर पूर्वी संथाल परगना के बारे में। पूर्वी संथाल परगना के बारे में, पूर्वी संथाल। अब पूर्वी संथाल के बारे में देखते हैं दोस्तों कि यहाँ पूर्वी संथाल तो पूर्वी के पाकुड़ में, पाकुड़ के पूर्वी क्षेत्र में, पाकुड़ के पूर्वी क्षेत्र में डेल्टा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। जो हाँ डेल्टा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। यहाँ हम लोग देखते हैं विस्तार क्षेत्र पाकुड़ के पूर्वी क्षेत्र में, और दूसरा आपका साहेबगंज में, साहेबगंज में। अब यहाँ विशेषता ये होती है कि यहाँ लू मुक्त होती है। डेल्टा जो प्रकार की जलवायु पाई जाती है पूर्वी संथाल परगना में, यहाँ लू नहीं पाई जाती है, यहाँ लू नहीं पाई जाती है। ये यहाँ नॉर्वेस्टर का प्रभाव है। विशेषता यहाँ लू, ये लू मुक्त है, लू नहीं पाई जाती अर्थात लू मुक्त है। और यहाँ नॉर्वेस्टर का प्रभाव है, नॉर्वेस्टर का प्रभाव है। मुझे आशा है दोस्तों आपको पूर्वी सिंहभूम के बारे में चीजें क्लियर हो गई होगी। अब हम लोग देखते हैं हजारीबाग रांची पठारी क्षेत्र, जहां सुखद और तीव्र प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो ऐसे क्षेत्र में ना तो अधिक गर्मी और ना ही अधिक ठंड होती है। हजारीबाग क्षेत्र में इनका जो विस्तार है, हजारीबाग रांची पठारी क्षेत्र में सुखद एवं तीव्र प्रकार की जो वर्षा तीव्र प्रकार की जो मानसून पाई जाती है, जलवायु पाई जाती है, वहाँ ना तो आपका अधिक ठंड पाई जाती है, ना ही आपका अधिक गर्मी पाई जाती है। अब हम लोग देखते हैं दोस्तों, दो बच्चा है आपका है हजारीबाग, रांची पठारी क्षेत्र। यहाँ सुखद एवं तीव्र प्रकार की जलवायु पाई जाती है, सुखद एवं तीव्र प्रकार की जलवायु पाई जाती है। अब इसका विस्तार क्षेत्र कहाँ है? विस्तार क्षेत्र, विस्तार क्षेत्र यहाँ जो है इसका वो हजारीबाग और रांची है। इसकी जो विशेषता है वो यहाँ तो ना तो अधिक गर्मी और ना ही अधिक ठंडी पाई जाती है। हजारीबाग और रांची का क्षेत्र तो आपको पता होगा, हजारीबाग और रांची का क्षेत्र। अब हम लोग लास्ट देखते हैं हजारीबाग रांची पठारी क्षेत्र, वो तो देख लिए। अब हम लोग देखते हैं दक्षिणी पश्चिमी वर्षा क्षेत्र जहां आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। तो यह एक कौन कौन ऐसे क्षेत्र हैं जहां आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। अर्थात हम लोग लास्ट देखते हैं दोस्तों सातवां नंबर जो है आपका दक्षिणी पश्चिमी वर्षा क्षेत्र में जो पाई जाती है वो आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु पाई जाती है, आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। ठीक, तो इसका जो विस्तार क्षेत्र है वह कहाँ है? तो शंख, शंख नदी जो गुमला से निकलती है उसके निकट उसके क्षेत्रों में, दक्षिणी कोयल क्षेत्र, दक्षिणी कोयल, दक्षिणी कोयल नदी जो आपका नगड़ी गांव से निकलती है, जो एक दूसरे आकर उड़ीसा में आके मिलते हैं, इनके क्षेत्रों में जो पाई जाती है वह आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु पाई जाती है। और दो आपकी जो इसका विस्तार क्षेत्र है वह शंख नदी के निकट और दक्षिणी कोयल के निकट। आपको हम अगर पढ़ाए उस टाइम पढ़ाए नदी के बारे में जिसमें हम पढ़ा रहे थे, उसमें हम आपको पढ़ाए थे कि शंख नदी जो निकलती है वो गुमला से निकलती है, गुमला के चैनपुर प्रखंड से। और आपको हम ये बताए हुए थे दक्षिणी कोयल, जो दक्षिणी कोयल निकलती है वह नगड़ी गांव से निकलती है, नगड़ी रांची के नगड़ी गांव से निकलती है। तो एक दूसरे के मुहाना थे, वहां हम आपको पढ़ाए थे कि यह एक दूसरे के मुहाना है। मुहाना कहने का तात्पर्य ये है कि आपका जो ये दक्षिणी कोयल है वह शंख नदी में मिल जाती है और शंख नदी दक्षिणी कोयल में मिल जाती है। अर्थात कहने का तात्पर्य कि यह एक दूसरे का मुहाना है और इनका मुहाना जो स्थल है, मुहाना स्थल उड़ीसा में एक दूसरे से आपस में जाके उड़ीसा में मिल जाते हैं। तो जो ये पाया जाता है वह पाया आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु इनके क्षेत्रों में ही पाया जाता है। प्लस आपको देखने को मिलेगा, देखने को मिलेगा दोस्तों कि दक्षिणी सिंहभूम से सिमडेगा, दक्षिणी सिंहभूम के मध्य से सिमडेगा तक जो इसका विस्तार है, दक्षिणी पश्चिमी वर्षा आर्द्र वर्षा प्रकार की जलवायु का विस्तार है। अर्थात हम लोग लिख सकते हैं शंख नदी के क्षेत्रों में, दक्षिणी कोयल नदी के क्षेत्रों में और पश्चिमी सिंहभूम के मध्य से के मध्य से सिमडेगा तक, सिमडेगा तक। यहाँ विशेषता ये है दोस्तों, यहाँ जो आपको मिलेगा वहाँ विशेषता ये है दोस्तों, हम आपको यहाँ कुछ बताना भूल गए दोस्तों कि पूर्वी सिंहभूम जलवायु क्षेत्र जो सागर प्रभावित क्षेत्र है वह सागर प्रभावित क्षेत्र आप लोग लिख लीजिएगा। इसकी जो विस्तार क्षेत्र है वह पूर्वी सिंहभूम से सरायकेला खरसावां है। आपको हम बता रहे हैं पूर्वी सिंहभूम जलवायु के बारे में। अब वहाँ सागर प्रभावित क्षेत्र हम लोग से छूट गया तो सागर प्रभावित क्षेत्र के बारे में हम लोग पढ़ लेते हैं कि सागर प्रभावित क्षेत्र का जो जलवायु जो विस्तार है वह पाया जाता है आपका पूर्वी सिंहभूम से, यहाँ आपका पूर्वी सिंहभूम है से सरायकेला खरसावां के बीच, सरायकेला खरसावां के बीच। और जिसको इसकी विशेषता ये है कि यहाँ ठंड तो नहीं, लेकिन गर्मी के दिन में अधिक गर्मी होती है। अब इसके अब हम लोग जलवायु के बारे में पूरी की पूरी जानकारी प्राप्त कर लिए हैं दोस्तों। अगर फिर भी आपको कोई प्रकार की किसी प्रकार की क्वेश्चन या किसी प्रकार की परेशानी आती है तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। हम इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे कि कैसे कैसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को भी बताएं ताकि THE UNIQUE CLASSES की फैमिली मेंबर बढ़ सके और THE UNIQUE CLASSES अधिक से अधिक चीज़ों की आपकी उपलब्धता करवा सके। धन्यवाद।